हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपसे बात करूंगा धर्मेंद्र की 1970 की एक मूवी Jeevan Mrityu के बारे में। इस मूवी को देखने का मेरा प्लान ऐसे बना कि मेरी अपने चाचा से बातचीत हो रही थी, तो ये उनकी one of the favourite movies है धर्मेंद्र की, तो उन्होंने इसकी तारीफ की, तो मैंने भी प्लान बनाया कि चलिए ये मूवी देखूंगा। और मूवी मुझे ये पसंद आई। ये Amazon Prime पे अवेलेबल है और ये मूवी बेसिकली एक, मैं इसको जो कैटेगरी दूंगा, ये एक सोशल ड्रामा थ्रिलर मूवी की मैं इसको कैटेगरी दूंगा। और मूवी की मैं आपको थोड़ा सा इसके प्लॉट के बारे में बताऊं तो ये स्टोरी है एक ऐसे इंसान की कि जो बेकसूर होता है, बैंक में नौकरी करता है, जो धर्मेंद्र का कैरेक्टर है इसमें, पर उसको फंसा दिया जाता है एक ऐसी चोरी के, बैंक चोरी में जो उसने नहीं की होती, तो उसमें इसको जेल हो जाती है। और इस दौरान फिर धर्मेंद्र की माँ मर जाती है मूवी में, और धर्मेंद्र की जिससे शादी होने वाली होती है Rakhee के साथ, वो भी दूर हो जाती है। तो जब ये अब जेल काट के निकलते हैं तो फिर इनको पता चलता है कि किसने इनको फंसाया था। तो अब इनके पास इतने कोई रिसोर्सेज नहीं होते, ये वहां से चले जाते हैं। पर इनकी इत्तेफाक से एक बहुत ही अमीर शख्स के साथ, एक इन्फ्लुएंशियल शख्स के साथ दोस्ती हो जाती है। वो इस तरीके से कि ये अपनी ईमानदारी से उनको प्रभावित कर देती है, उनका कोई बहुत कीमती सामान होता है जो ये बड़ी ईमानदारी से उनको लौटा देती है, वो धर्मेंद्र को मिलता है। तो इससे वो इनसे काफ़ी खुश हो जाती है, काफ़ी इम्प्रेस हो जाती है और इनको अपने साथ ही नौकरी पे रख लेते हैं, अपना एक तरह से राइट हैंड बना लेते हैं। और तब धर्मेंद्र उस शख्स को अपनी पूरी स्टोरी भी बताते हैं। तो फिर जो इनको एक बैकिंग मिली होती है तो वो अब इनको पूरी बैकिंग दे देती है कि तुम उनसे अपना हिसाब भी चुकता करो, अपने आप को बेकसूर भी साबित करो। तो उसके बाद ये फिर अपना प्लान बनाते हैं और उसमें कई उतार चढ़ाव आते हैं। चार, चार लोगों ने मिलकर इन्हें फंसाया होता है, तो उसमें से मेन अजीत विलन होते हैं, इसके अलावा भी तीन और विलन है। तो उनको ये अपने दिमागी खेल से अलग-अलग तरीके से फंसाने की कोशिश करती है और अपने आप को बेकसूर साबित करने की कोशिश करती है। और Rakhee की भी इनकी लाइफ में एंट्री होती है। तो इस तरीके से ये पूरी मूवी आगे बढ़ती है। जो मैंने आपको स्टोरी बताई तो ऐसा नहीं है मैंने पूरी स्टोरी बता दी है, मैंने आपको मुश्किल से 25-30% ही अभी स्टोरी बताई है। तो आप ऐसा मत सोचिए कि स्टोरी तो पता चल गई, जब आप मूवी देखेंगे तो आपको पता चलेगा मूवी में कई उतार चढ़ाव आते हैं। अच्छी मूवी है। इसी मूवी का एक सुपरहिट गाना भी था, झिलमिल सितारों का आंगन होगा। उस वक्त ये काफी हिट गया था और ये मूवी भी काफी हिट गई थी। और मूवी के बारे में पर मैं आपको बताऊं, मुझे ये परफेक्ट मूवी भी नहीं लगी। ऐसा भी नहीं है कि मैं इसको one of the best movies count करूं धर्मेंद्र की, या एक क्लासिक मूवी मैं इसको काउंट करूं। कमी जो मुझे इस मूवी में लगी, मुझे ये मूवी स्लो लगी।
उस टाइम के हिसाब से शायद इसकी पेसिंग ठीक थी बट ये क्योंकि एक सस्पेंस थ्रिलर मूवी है बेसिकली साथ में इमोशनल सोशल ड्रामा भी है तो मोस्टली एक जो सस्पेंस थ्रिलर मूवी होती है वो थोड़ा सा फास्ट चलती है बट ये मूवी स्लो चलती है, एक स्लो थ्रिलर मूवी है। साथ ही ये मूवी मेरे को टिपिकल धर्मेंद्र मूवी नहीं लगी। जैसे धर्मेंद्र की मूवीज में मैंने हमेशा देखा है कि कुछ हैवी चीजें होती है, जैसे हैवी डायलॉग्स होती है या हैवी एक्शन होता है, हैवी सीन्स होती है कुछ स्ट्रॉन्ग, और वो थोड़ा इसमें मेरे को मिसिंग लगा। 1970 की ये मूवी है तो मे बी उस टाइम के हिसाब से ये एक लाइट स्लो तरीके से चलती है। तो इसमें ना तो कोई ऐसे कोई स्ट्रॉन्ग डायलॉग्स है धर्मेंद्र के, और जो फाइट या एक्शन भी है वो भी एंड में है आखिरी दस मिनट में। इसके अलावा जो धर्मेंद्र की पूरी एक पर्सनैलिटी के बेसिस पे ये मूवी आगे बढ़ती है और दिमागी मूवी है, दिमाग से चलते है धर्मेंद्र इसमें कि कैसे मुझे अपने दुश्मनों से हिसाब चुकता करना है, बदला लेना है, अपने आप को बेकसूर साबित करना है। तो अगर आप जैसे सोच रहे हैं कि बाद में धर्मेंद्र की जो इमेज बनी थी कि वो मार धाड़ करके बदला ले गए, तो उस तरीके से नहीं है इसमें। मार धाड़ करके वो बदला नहीं लेते, एक दिमाग से इस मूवी में वो पूरा चलते हैं कि किस तरीके से मुझे अब अपने मूव्स करने हैं। सो, ये एक बेसिकली अच्छी फैमिली मूवी है। और साथ में मैं इसके मैं ये भी कहूँगा कि जैसे इसमें राजेंद्र नाथ भी है, तो राजेंद्र नाथ भी अपनी कॉमेडी के लिए फेमस थे, बट मुझे लगा कि उनकी कॉमेडी भी इसमें मुझे लाइट लगी। उनको भी इसमें कोई कॉमेडी में स्ट्रॉन्ग सीन्स नहीं दिए हैं, तो एक लाइट तरीके से कॉमेडी भी चलती है। सो ओवरऑल ये धर्मेंद्र के फैंस को पसंद आनी चाहिए, आ सकती है मूवी, या जो पुरानी मूवीज के शौकीन है उनको ये मूवी पसंद आएगी। प्रेजेंटेशन अच्छी है, शुरू से लेके एंड तक ग्रिपिंग है मूवी, बट स्लो तरीके से चलती है। सो ओवरऑल मैं इस मूवी को अपनी रेटिंग्स दूंगा 3.5 out of 5। It's a good family movie, good social drama thriller movie, but मैं इसको one of the best movies of Dharmendra की काउंट नहीं करूंगा, not as a classic movie, but it's a good one time watch movie.